आपका Shram card galat Bane गया है? अगर galat Bane गया है तो उसको कैसे सुधारें, इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जाने वाली है। कृपया इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। हम अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में या गूगल पर हम लिखेंगे e Shram card. E Shram card लिखने के बाद हम सर्च कर देंगे। सर्च होने के बाद हम सबसे पहली वाली साइट पर क्लिक करेंगे। जब हमारी साइट खुल जाएगी तो उसके बाद हम सबसे ऊपर स्लाइड करेंगे और थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे। ऑलरेडी रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। ऑलरेडी ऑलरेडी रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद हमें हमारे Aadhaar link mobile number perfect, Aadhaar में जो मोबाइल नंबर लगा है उसको डाल लेंगे। डालने के बाद कैप्चा फिल कर लेंगे। कैप्चा फिल कर लेते हैं जिस प्रकार से कैप्चा हमारा दिया हुआ है। जब हमारा कैप्चा फिल हो जाएगा तब सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद देखते हैं मेरा ओटीपी कितनी देर में आता है। तब तक हम पन, हम प्रतीक्षा कर लेते हैं। मेरा ओटीपी आ गया है। हम ओटीपी देख के फिल कर लेंगे। ओटीपी हमने देखा है, देख लिया और हम अपनी ओटीपी फिल करेंगे। चलो हम अपनी ओटीपी फिल कर लेते हैं। ओटीपी फिल होने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक होने के बाद प्रोफाइल अपडेट का ऑप्शन आएगा, आधार नंबर अपना डाल लेंगे। जब आधार नंबर पड़ जाएगा तब ओटीपी पर ऑप्शन वाले पर क्लिक करके और अपना कैप्चा फिल करेंगे, जिस प्रकार से हमारा कैप्चा दिया हुआ है। होने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। चलो हम सबमिट पर क्लिक करते हैं, देखते हैं आगे क्या होता है। प्लीज़ वेट, कृपया प्रतीक्षा करें, थोड़ा समय लगा लगेगा। मेरा ओटीपी आ गया है। हम अपना ओटीपी देख लेते हैं कि कितना ओटीपी आया है। ये मेरा ओटीपी आता है, इसको हम देख लेंगे। देखने के बाद ओटीपी फिल कर लेंगे। ओटीपी जब फिल हो जाएगी तो वैलिड पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारा पूरा प्रोसेस केवाईसी अपडेट खुल जाता है। हम अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे और जो हमारी समस्या है जिस चीज़ से रिलेटेड उस ऑप्शन को हम चुन लेंगे। हम अपने एड्रेस पर क्लिक करेंगे, देखते हैं एड्रेस पर क्लिक कर रहे हैं। एड्रेस पर क्लिक करने के बाद जब एड्रेस हमारा क्लिक हो जाएगा तब दे मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, ईमेल आईडी चेंज कर सकते हैं, फादर नेम चेंज कर सकते हैं, कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, ये सब आता है। तो हम अपने पिता का नाम आर छोटी बनी हुई इसको हम बड़ा आर बना लेते हैं। और उसके बाद और तो सब मेरा सही है, स्पेस थोड़ा कम कर देते हैं। उसके बाद हम अपने आगे का प्रोसेस करेंगे। और तो सब सही है, हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे, अपडेट पे। हमने सब चेक कर लिया है, सब कुछ सही है, ऊपर से नीचे तक चेक कर लेंगे। उसके बाद अपडेट कर देंगे। चलो हम अपडेट, इसमें नॉमिनी में डी छोटी बनी हुई, इसको जो हम बड़ी कर देते हैं डी, और तो सब सही है, अपडेट पर क्लिक कर देंगे। चलो हम बैंक डिटेल बैंक डिटेल वाले ऑप्शन को देख सक देख लेंगे कि मेरी बैंक डिटेल सही से लगी है कि नहीं। तो हम ऊपर से बैंक डिटेल चुन लेंगे, देखते हैं कि मेरा बैंक अकाउंट नंबर सही से फिल हुआ है कि नहीं। हमारा बैंक अकाउंट नंबर सही से फिल हुआ है, इसीलिए हम हम लॉग आउट पर क्लिक कर देंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दें।